हमने पिछले हफ्ते याकूब की पत्री अध्याय एक, उसका पद एक से आठ तक हमने पढ़ा था और उसे सीखा था। मैंने बताया था कि याकूब जो है वो प्रभु यीशु मसीह के भाई हैं और प्रभु यीशु मसीह के भाई जो हैं, यीशु मसीह जब इस संसार के अंदर थे, देह में थे, तब वो उन पर विश्वास उन्होंने नहीं किया था, लेकिन यीशु के पुनरुत्थान के बाद उन्होंने प्रभु यीशु मसीह को पहचान लिया था और उसके बाद वो अपने आप को प्रभु यीशु मसीह का दास कहता है, गुलाम कहता है, अपने आप को वो अपने भाई करके प्रकट नहीं करता। और याकूब उन बारह गोत्रों को लिखता है जो तितर बितर हो चुके हैं, यानी कि ये वो मसीही लोग थे जो यहूदी समाज में से आए थे और सताओं के कारण इधर उधर ये भटक चुके थे। और उस समय में एक तो सताव था जिसके कारण ये दुखी थे, पीड़ित थे। दूसरी बात, अकाल पड़ गया था और वहाँ की जो जो सरकार थी, रोमी सरकार, उनके द्वारा भी वो सताए जाते थे। तो कई तरह की बातें थी जो उनको चारों ओर से घेरे हुए थी, जिनके कारण वो सता सताव के अंदर से होकर गुजर रहे थे, परीक्षाओं के से होकर वो गुजर रहे थे। तो याकूब उनको बताता है, उनको लिखता है, उनको आ, उनको प्रोत्साहन देने के लिए वो इस पत्री को लिखता है। हमने सीखा था पिछली बार कि हमारे जीवनों में परीक्षाएं जरूर आएंगी और याकूब इस प्रकार लिखता है कि नाना प्रकार की परीक्षाएं आएंगी, नाना प्रकार की परीक्षाएं आएंगी। तो परीक्षाएं जरूर आएंगी। दूसरी बातें दूसरी बात हमने जो सीखी थी वो थी कि हमें परीक्षाओं को आनंद से पार करना है। जो हमारे जीवन में परीक्षाएं हैं उनको आनंद से पार करना है, याकूब बताता है। और कैसे आनंद से पार करना है, हमें ये याद रखना है कि परमेश्वर हमारे संघर्षों में हमारे साथ में खड़ा हुआ है, वो हमें गिरने नहीं देगा ना। तो ये हमने सीखा था। तीसरी बात हमने सीखी थी, हमारे जीवन की परीक्षाएं हमें धीरज प्रदान करती हैं। जो समस्याएं, जो परीक्षाएं, जो हमारे विश्वास की जो परख जो होती है, वो हमें क्या करती है, हमें धीरजवंत बनाती हैं, सब्र करने वाला व्यक्ति बना देती हैं। तो हमारे लिए जो परीक्षाएं हैं वो आ, फायदे की बात है। परमेश्वर हमारे जीवन में परीक्षाएं भेजता है कि हम धीरजवान हो जाएं। हमारे अंदर धैर्य की कमी होती है, परमेश्वर हमें धीरजवंत बनाना चाहता है, इसलिए वो हमारे जीवनों में अनेकों समस्याओं को, अनेकों परीक्षाओं को वो भेजता रहता है। चौथी बात जो हमने सीखी थी, परीक्षाएं हमें सिद्ध बनाती हैं। क्या करती हैं परीक्षाएं? हमें सिद्ध बनाती है। तो ये सिद्ध शब्द जो है यहाँ पर याकूब सात बार या इस्तेमाल करता है पूरी किताब के अंदर। और ये सिद्ध शब्द जो है इब्रानी में आ, इसका मतलब है संपूर्णता, परिपूर्णता। तमीम शब्द जो आया है ये इसको संपूर्णता को, परिपूर्णता को दर्शाता है, यानी कि हमें परमेश्वर संपूर्ण बनाना चाहता है, परिपूर्ण हमें करना चाहता है। ये है सिद्ध बनने से मतलब। तो चौथी बात सीखी थी, परीक्षाएं हमें सिद्ध बनाती हैं। इसी के साथ में हम आगे सीखेंगे। आइए बारह में क्या लिखा है? बारह में लिखा है, धन्य है वह मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि खरा निकलकर वह जीवन के उस मुकुट को प्राप्त करेगा जिसे प्रभु ने अपने प्रेम रखने वालों को देने की प्रतिज्ञा की है। हालेलुया। तो परीक्षाएं आएंगी, आनंद से पार हम करते रहेंगे, धीरजवान होते जाएंगे, सिद्ध होते जाएंगे। और इसका और क्या प्रतिफल है? परमेश्वर परीक्षा में जो स्थिर रहता है, जब हमारे जीवनों में परीक्षाएं आती हैं, उन उस दौरान जब हम परीक्षाओं में खड़े रहते हैं तो हम परमेश्वर के ऊपर अपनी निर्भरता का सबूत देते हैं। जब हम परीक्षाओं में स्थिर बने रहते हैं तो हम ये प्रकट करते हैं कि मैं परमेश्वर के ऊपर संपूर्ण रीति से निर्भर हूं, मैं परमेश्वर पर संपूर्ण रीति से विश्वास करता हूं। हम अपने एक शुद्ध विश्वास का, अपने मजबूत विश्वास का वहां पर प्रमाण देते हैं। हालेलुया। और जब हम अपने जीवन की परीक्षाओं में स्थिर रहते हैं और हम खरे निकलकर, खरे निकलते हैं, तो क्या, क्या लिखा है यहाँ पे? तो हमें परमेश्वर क्या देता है? जीवन का मुकुट देता है। हालेलुया। परीक्षाओं में खड़े रहने का प्रतिफल, हमारे जीवन में परीक्षाओं का आने का प्रतिफल हमें क्या मिलता है? जब हम स्थिर रहते हैं, परमेश्वर हमें जीवन का मुकुट देता है। हालेलुया। परमेश्वर हमें जीवन का मुकुट देता है। अनंत जीवन का आनंद परमेश्वर हमें प्रदान करता है। कुछ विद्वान इस प्रकार लिखते हैं कि यहाँ पर जो मुकुट की बात की गई है, ये उस समय में जो खेल में हिस्सा लेने वाले जो लोग होते थे और उसमें जो जीतता था, जो विनर होता था, उसको एक पत्तियों की माला पहनाई जाती थी एक शाबाशी के तौर पे कि शाबाश तूने अच्छा किया। कुछ विद्वान इस प्रकार भी इसको लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे लिखा है जीवन के उस मुकुट को प्राप्त करेगा जिसे प्रभु ने अपने प्रेम रखने वालों को देने की प्रतिज्ञा की है। तो परीक्षाएं आएंगी, हमें स्थिर बने रहना है, हमें परमेश्वर की सामर्थ्य से उन परीक्षाओं में खरा निकलना है और हम उसका प्रतिफल क्या पाएंगे? प्रतिफल पाएंगे परमेश्वर के द्वारा जीवन का मुकुट, अनंत जीवन का आनंद, अनंत जीवन की आशीष। हालेलुया। आगे बढ़ते हैं, तेरह में क्या लिखा हुआ है? तेरह में इस प्रकार लिखा है, कोई भी व्यक्ति परीक्षा के समय ये न कहे कि मेरी परीक्षा परमेश्वर की ओर से है, क्योंकि बुरी बातों से न तो परमेश्वर की परीक्षा की जा सकती है और न वह स्वयं किसी की परीक्षा करता है। जब किसी की परीक्षा होती है, जब कोई व्यक्ति परीक्षा से होकर गुजरता है, तो वो ये ना कहे कि परमेश्वर मेरी परीक्षा कर रहा है। बुरी बातों से परमेश्वर किसी की परीक्षा नहीं करता। देखिए, यहाँ पर जो परीक्षा शब्द आया है उसका मतलब है प्रलोभन। जो परीक्षा शब्द के, जो परीक्षा के लिए जो वर्ड इसमें इस्तेमाल हुआ है उसका इब्रान, हिब्रू भाषा में दो शब्द हैं, परख और प्रलोभन। परख और प्रलोभन दोनों में बहुत अंतर है। परख परमेश्वर हमारे विश्वास की परख करता है। परमेश्वर हमें हमारे जीवन में परख, हमारे विश्वास को परखने के लिए परीक्षाएं भेज सकता है। हालेलुया। इब्रानियों ग्यारह सत्रह में क्या लिखा हुआ है, आइए देखते हैं हम। विश्वास ही से इब्राहिम ने परखे जाने के समय इसहाक को वेदी पर चढ़ाया, अर्थात जिसे प्रतिज्ञाएं मिली थी वही अपने इकलौते पुत्र को बलि चढ़ाने पर था। परमेश्वर ने इब्राहिम के विश्वास को परखा। क्या करा? उसके विश्वास को परखा। परीक्षा मतलब यहां पर विश्वास को परखे जाने की बात हो रही है। वो परमेश्वर देखना चाहता है कि इब्राहिम कितना प्रेम मुझसे करता है, कितना विश्वास वो मुझ पे करता है, इसका विश्वास की सच्चाई क्या है, इसका विश्वास असली है या नकली है। वो परमेश्वर ने इस जांच को करने के लिए उसको एक उसकी परीक्षा ली। उन्हें कहा कि जो तेरा बेटा है इसे तू क्या कर, मेरे लिए होम बलि करके चढ़ा दे। परमेश्वर ने इब्राहिम की विश्वास की परख की। लेकिन परमेश्वर हमारे जीवन में प्रलोभन नहीं भेजता। हमारे विश्वास को परखने के लिए प्रलोभन नहीं भेजता। प्रलोभन का दूसरा शब्द क्या होगा बताइए आप लोग? लालसा कह सकते हैं। प्रलोभन ऐसी बातें जो हमें अट्रैक्ट करती हैं, ऐसा चीजें जो जिनके द्वारा हम, जिनको करके हम पाप में पड़ सकते हैं।
परमेश्वर प्रलोभन नहीं भेजता, प्रलोभन जो है वो शैतान लेकर आता है, क्योंकि उसको पता है कि हम स्वाभाविक रीति से पापी हैं। ठीक है, परमेश्वर विश्वास को परखता है। परमेश्वर हमारी कभी भी ऐसे परीक्षा नहीं करता जिससे कि हम पाप में गिर जाएं। इसलिए वो इनको ये कहना चाहता है, तुम ये मत सोचना कि तुम्हारी परमेश्वर, तुम पाप में गिरते हो, तुम पाप के अंदर गिर जाते हो अपने स्वभाव, पापी स्वभाव के कारण। इस चीज को तुम ये मत कहना कि परमेश्वर मेरी परीक्षा कर रहा है। प्रलोभन जो होता है वो शैतान लेकर आता है, परमेश्वर हमारी परख करता है। क्या करता है? परख करता है। तो पहली बात जो हम यहां पर सीखते हैं वो है कि परमेश्वर हमारी परीक्षा इस रीति से नहीं करता कि हम पाप में पड़ जाएं। उदाहरण के लिए हम बोल सकते हैं कि परमेश्वर हमारे विश्वास को परखने के लिए हमारे सामने शराब लेकर नहीं आएगा कि देखता हूं कि ये पाप में, इसके पी के पाप में पड़ेगा या नहीं। परमेश्वर इस प्रकार गलत तरीके से गलत चीजों के द्वारा हमारी परीक्षा नहीं करता। ना परमेश्वर इस प्रकार आ, हमारी परीक्षा करता है कि वो ऐसी स्त्री को सामने लेकर आए कि ये व्यभिचार करके पाप में गिर जाए। परमेश्वर इस प्रकार की गलत चीजों के द्वारा हमारी परीक्षा नहीं करता। तो हम पाप में कब, किस कारण पड़ते हैं? चौदह में लिखा है, परंतु प्रत्येक व्यक्ति अपनी अभिलाषा में, अभिलाषा के द्वारा खींचकर वह फंसकर परीक्षा में पड़ता है। हम परीक्षा में कब पढ़ते हैं? हमारे अंदर जो इनबिल्ट है, पाप हमारे अंदर है, हम उस पाप के द्वारा खींचे चले जाते हैं। उस पाप, हमारा झुकाव जो है, हम हम स्वाभाविक रीति से हम पापी हैं, हमारा स्वभाव पाप करने वाला स्वभाव है। वो पाप हमें परीक्षाएं, इस प्रकार की बातें जब हमारे सामने आती हैं जिनके कारण हम पाप कर दो, करके हम गिर जाते हैं, वो हमारे अंदर के पाप के कारण होता है। प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाषा में खिंचकर और फंसकर परीक्षा में पड़ता है। हम जब पाप में गिर जाते हैं, हम ये नहीं कह सकते कि मैं पाप में गिर गया क्योंकि परमेश्वर मेरी परीक्षा कर रहा था। परमेश्वर हमारी परीक्षा ऐसे कभी नहीं करेगा कि हम पाप में पड़ जाएं, कि मेरे सामने परमेश्वर व्यभिचार करने की परिस्थिति लेकर आया और मेरे से व्यभिचार हो गया और मैं पाप में पड़ गया। नहीं, व्यभिचार की परिस्थिति परमेश्वर नहीं लेके आया था, वो आपके अंदर पाप है उसके कारण आप व्यभिचार की ओर गए थे।
वो क्योंकि शैतान आपके बारे में जानता है, आप हमारे अंदर जिन जो जिन पापों से हम होकर निकले हैं, पर वो जानता है कि हमारे अंदर क्या कमी है, वो जानता है कि हमारा स्वभाव जो है वो पाप का स्वभाव है। इसलिए शैतान हमारे सामने ऐसी चीज़ें लेकर आता है जिनके कारण हम उनमें फंसकर पाप में गिर जाते हैं। तो कभी भी ये ना कहें कि परमेश्वर ने मेरी परीक्षा ली और मैं पाप में गिर गया। हमारी आंतरिक पाप और अभिलाषा हमें पाप में गिराती है, जो हमारे अंदर का पाप है, है ना। दाऊद कहता है मैं अपनी माता के गर्भ से पाप को लेकर पैदा हुआ हूँ। हमारे अंदर, हम जब तक इस संसार में हैं, हमारे अंदर ये पापी स्वभाव से संघर्ष हमारा चलता रहेगा। ऐसा कभी नहीं होगा कि हम इस पापी स्वभाव से निकल कर बिल्कुल संपूर्ण पवित्रता में हम वो हो जाएंगे, पहुंच जाएंगे। जीवन भर हम पाप के संघर्ष से होकर गुजरते रहेंगे। हमारे सामने ऐसी परिस्थिति आती रहेंगी, हम कई बार गिर भी जाएंगे, लेकिन याद रखिए, हाँ, गिर के गिरे रहना मसीह का, एक मसीही व्यक्ति का स्वभाव नहीं है। हमारे जीवन में ऐसी परिस्थितियाँ आएंगी, कई बार हम गिर जाएंगे, लेकिन हमें परमेश्वर से माफ़ी मांगनी है और हम अपनी गिरी हुई अवस्था से फिर उठकर हमें फिर से अपने विश्वास की दौड़ में दौड़ना है। तो याकूब कह रहा है उनको कि जब तुम खुद पाप करते हो, खुद पाप में गिर जाते हो, तो कभी भी परमेश्वर के ऊपर इसका इल्जाम मत लगाना। परमेश्वर पाप में गिरने वाली अवस्थाओं के द्वारा हमारी कभी परीक्षा नहीं करेगा। हमें पहचानने की ज़रूरत है जब हमारे सामने ऐसी परिस्थिति आ रही है कि ये किस की ओर से है। प्रलोभन जो होता है वो आंतरिक होता है, परीक्षा जो होती है वो बाहरी, बाहर से आती है ना, बाहर से आती है। प्रलोभन जो है, लालसा जो है, अभिलाषा जो है, वो अंदर से उत्पन्न होती है, हमारे अंदर इनबिल्ट है, वो अंदर से होकर आती है। प्रलोभन की जड़ें हमारे अंदर बसी हुई हैं। रोमियो सात पंद्रह से बीस में पौलुस इस प्रकार कहता है, और जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि मैं जो चाहता हूँ वह नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ। और यदि मैं जो नहीं चाहता वही करता हूँ, तो मैं मान लेता हूँ कि व्यवस्था भली है। तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं, वरन पाप है जो मुझ में बसा हुआ है। क्या कह रहा है पौलुस? हम पौलुस के बारे में जानते हैं, एक अच्छा निपुण अगुवा जो कि बहुत ही बाइबल के अंदर उसने अच्छा योगदान है नए नियम के अंदर, लगभग तेरह पत्रियां उनकी लिखी हुई हैं।
वो ये बात कह रहा है कि जो मैं करना चाहता हूं वो मैं नहीं कर पाता, जो मैं नहीं करना चाहता वो मुझसे हो जाता है। वो कहता है इसका कारण जो मेरे अंदर का पाप है वो है, उसके कारण ये ऐसा होता है। क्योंकि मैं जानता हूं कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती। इच्छा तो मुझ में है परंतु भले काम मुझसे बन नहीं पड़ते, क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूं वह तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा करता हूं वही किया करता हूं। परंतु यदि मैं वही करता हूं जिसकी इच्छा नहीं करता तो उसका करने वाला मैं न रहा, परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है। वो बताना चाह रहा है कि हमारा स्वभाव जो है वो पापी स्वभाव है। हम कई बारी इस प्रकार की परिस्थिति से होकर गुजरेंगे, लेकिन याद रखिए परमेश्वर के सामने हमें अपने आप को लेकर आना है। हम अपनी सामर्थ्य से कभी भी पाप से दूर हो ही नहीं सकते। अपनी सामर्थ्य से, अपनी कोशिशों से हम कभी पाप से दूर नहीं हो सकते। हमें परमेश्वर की ज़रूरत है, हमें परमेश्वर की ओर देखने की ज़रूरत है। हम निरंतर प्रभु से सामर्थ्य मांगते रहें, हिम्मत मांगते रहें, प्रभु मुझे पाप से बचा, प्रभु मुझे पाप से लड़ने की सामर्थ्य दे, है ना। यूसुफ को हम देखते हैं, यूसुफ के सामने जब पाप करने की <clears throat> अवस्था आई, यूसुफ उस पाप में पड़ा नहीं, लेकिन उस पाप का उसने इनकार किया। क्या किया? पंद्रह में किस प्रकार लिखा है, फिर अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जनती है, और पाप जब बढ़ जाता है तो मृत्यु को क्या करता है? उत्पन्न करता है। कई बारी हमें कुछ पाप, हमें लगता है कि ये छोटी सी तो बात है, और हम क्या करते हैं, पाप शुरुआत में छोटा नजर आता है, लेकिन धीरे-धीरे जब वो विकसित हो जाता है हमारे अंदर, तब वो मृत्यु को जन्म देता है। जब हमारा झुकाव हमारी खुद की आंतरिक इच्छाओं की ओर होता है तो हम पापों में गिर जाते हैं। ऐसा ही होता है कि नहीं होता है? हमें पाप शुरू में छोटा नजर आता है कि कोई बात नहीं, ये तो माफ़ी मांग लूँगा प्रभु से, हो जाता है, कोई बात नहीं। हमने छोटे से पाप को आ, कर दिया, हम हमसे हो गया, लेकिन हम ये नहीं जानते कि ये धीरे धीरे यही पाप जो हमने कर दिया ये हमारे अंदर विकसित होता जाता है। क्या होता जाता है? विकसित होता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और वो एक से उसी एक पाप के कारण फिर दूसरे कई और पाप हमारे जीवनों में आ जाते हैं। दाऊद के बारे में जानते हैं, दाऊद की सेना जो थी वो युद्ध पे गई हुई थी, लेकिन दाऊद खुद घर के ऊपर, अपने महल के ऊपर टहल रहा था। और महल पे टहलते टहलते उसकी एक स्त्री पर नजर पड़ी जो कि वहां पर नहा रही थी, बतसेबा। और उसके, उसने, उसके कारण वो पाप में गिर गया। दाऊद ने उसको अपने महल में बुलाया और उसके साथ उसने व्यभिचार किया। वो पाप में गिर गया, है ना, क्योंकि वो वहां पर नहीं था जहां पर उसे होना चाहिए था। राजा लोग युद्ध करने के लिए जाते थे, लेकिन ये राजा पता नहीं किस कारण अपने घर में था। शायद आलस इसके जीवन में आ गया होगा, आलसी होकर अपने महल में बैठा हुआ है, युद्ध करने के लिए अपनी सेना को, अ, सेना के साथ में नहीं गया, जबकि राजा को सबसे आगे होना चाहिए। लेकिन जब ये आलस के कारण या किसी कारणवश वहां पर युद्ध में नहीं गया, अपने घर पर ये अकेला है, तो पाप में गिर गया। बतसेबा के साथ ने व्यभिचार किया, व्यभिचार किया, एक पाप हो गया। उसके बाद में उसने क्या किया? देखिए, उसने एक पाप को अपने जीवन में आने दिया, लेकिन उसके बाद में उसने क्या करा? उसके पति को भी मरवा दिया। दूसरा पाप, एक पाप किया था, लेकिन उसी एक पाप के कारण दूसरा पाप करने के लिए वो मजबूर हो गया। उसने उसके पति को मरवा दिया, बतसेबा के पति को मरवा दिया। उस पाप के कारण और जो काम पाप में, जो पाप उनके जीवन में बढ़ता चला गया, उस पाप के कारण, उन कामों के कारण दाऊद को अपने जीवन भर दुख उठाना पड़ा। हम परीक्षाओं में पड़ जाते हैं, हम पाप हम कर देते हैं। याद रखिए, परमेश्वर माफ तो कर देता है हमारे पापों को, लेकिन उसका जो हर्जाना है वो हमें भरना पड़ेगा, हमें नुकसान जो है उठाना पड़ेगा। माफ़ी तो मिल जाएगी, कर देगा प्रभु माफ़, लेकिन हर्जाना हमें अदा करना पड़ेगा, हमें उसकी सजा उठानी पड़ेगी। दाऊद एक पाप किया, उसे छोटा शायद उसको सामान्य बात लगी, उसने पाप कर दिया। हम अपने जीवन में एक बार पाप को आने देते हैं, हम कर देते हैं, और उसके बाद में वही पाप हमारे अंदर से दूसरे पाप को लेकर आता है, फिर तीसरे पाप को लेकर आता है। इस प्रकार वो क्या है, या लिखा ना कि वो गर्भवती होता, क्या करता है, अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जनती है। एक पाप हम अपने अंदर आने देते हैं, वही दूसरे पापों को पैदा करता रहता है, और पापों की सीमा हमारे अंदर निरंतर बढ़ती जाती है। इसलिए याकूब उन बारह गोत्रों को कहता है, जो लोग शायद ही वो सोच रहे होंगे कि परमेश्वर हमारी परीक्षा कर रहा है, पापों में वो शायद गिर रहे होंगे, इसलिए वो उनको ये बात समझा रहा है।
उनको बोलता है सोलह के अंदर, हे मेरे प्रिय भाइयों, धोखा मत खाओ। याद रखो, परमेश्वर तुम्हारे जीवन में प्रलोभन, अभिलाषाएं लेकर नहीं आता। परमेश्वर तुम्हारे सामने तुम्हारी परीक्षा इस प्रकार से नहीं करता कि तुम पाप में पड़ जाओ। पाप में हम पड़ते हैं क्योंकि हमारे अंदर पाप है, अभिलाषाओं में हम फंस जाते हैं। हमारे सामने जब पाप आता है, हमारे अंदर एक ट्रिगर है, वो पाप का ट्रिगर, वो दबता है और हम क्या करते हैं, उस पाप के चंगुल में फंस जाते हैं। परमेश्वर इस प्रकार से आपकी परीक्षा कभी नहीं करेगा। हम पाप करके कभी ये ना कहें कि परमेश्वर मेरे सामने ऐसी परिस्थिति लेकर आया था और मैं परमेश्वर के कारण पाप में गिर गया। परमेश्वर का दोषी नहीं है, दोषी हम खुद हैं। हमने उस अभिलाषा में अपने आप को फंसने दिया। हम यूसुफ के समान अनुशासित नहीं थे अपनी आत्मिक जिंदगी में। जब हम अनुशासित नहीं होते हैं तब हम नुकसान उठाते हैं, तब हम पाप में गिर जाते हैं। याकूब कहता, भाइयों धोखा मत खाओ, इस धोखे में मत रहो कि परमेश्वर तुम्हारी परीक्षा करता है। धोखा मत खाओ। परीक्षा तुम्हारे जीवनों में प्रलोभन जो है, वो गिराने की अवस्था वाले पाप जो है, परमेश्वर नहीं शैतान लेके आ रहा है। धोखा मत खाओ, तुम धोखे में मत रहो कि परमेश्वर की ओर से हमारे साथ ऐसा हो रहा है। पहला यूहन्ना दो सोलह सत्रह में लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? क्योंकि वह सब जो संसार में है, अर्थात शरीर की अभिलाषा, आंखों की लालसा और जीवन का अहंकार, पिता की ओर से नहीं परंतु संसार की ओर से है। यही तीन चीजें हैं जो हमें ज्यादातर जिनके कारण हम पाप में पड़ते हैं। क्या है तीन चीजें? शरीर की अभिलाषा, शरीर की वासना, शरीर की अभिलाषा, आंखों की लालसा। हमें बहुत सारी चीजें अच्छी लगती हैं, हम उन्हें प्राप्त करना चाहते हैं। आंखों की लालसा, जीवन का अहंकार, धन का घमंड, यहां पर जीविका का घमंड दूसरी ट्रांसलेशन में आया होगा। हमें जीविका का घमंड, ये तीन चीजें जो हैं, यही तीन चीजों के कारण एक इंसान पाप में गिरता है। पहली बात कौन सी है? शरीर की अभिलाषा, जो हमें पाप में, व्यभिचार में पड़ने की परीक्षा हमारे जीवन में लेकर आती है। दूसरा क्या है? आंखों की लालसा। संसार हमें देखने में सुंदर, संसार की चीजें अच्छी लगती हैं, हम उन चीजों की ओर भागते रहते हैं। हम ये नहीं आ, सोचते कि परमेश्वर की योजना क्या है, क्या मेरे लिए ये चीज़ भली है, क्या मेरे लिए चीज़ भली नहीं है। हम सोचते नहीं हैं, बस हम अपनी भावनाओं के आधार पर, हमारे अंदर जो पाप है उसके आधार पर हम उन चीज़ों की तरफ भागते रहते हैं।
भागते रहते हैं। तीसरी बात क्या है? जीविका का घमंड। हालेलुया। ये कहता है क्योंकि वह सब जो संसार में है, अर्थात शरीर के अभिलाषा, आंखों की लालसा, जीविका का घमंड, जीवन का अहंकार, पिता की ओर से नहीं परंतु संसार की ओर से है। जब ये इस प्रकार की चीजें हमारे सामने आती हैं तो इन तीन चीजों को ध्यान में रखिए। इस प्रकार की चीजें जब हमारे सामने एक परीक्षा के रूप में आती हैं तो याद रखिए इनको परमेश्वर आपके सामने लेकर नहीं आ रहा है, ये संसार की हैं, संसारिक चीजें हैं। परमेश्वर संसारिक चीजों के द्वारा हमारे विश्वास की परख नहीं करेगा। पिता की ओर से नहीं परंतु संसार की ओर से है। सत्रह में लिखा है संसार तथा उसकी लालसाएं भी मिटती जा रही है, परंतु वह जो परमेश्वर की इच्छा को पूरा करता है सर्वदा बना रहता है। हालेलुया। संसार और संसार में की जो लालसाएं हैं वो खत्म होती जाती हैं, परंतु जो परमेश्वर की इच्छा को पूरा करता है वो सर्वदा क्या रहेगा? बना रहेगा। सत्रह में लिखा है क्योंकि हर एक अच्छा वरदान और उत्तम दान ऊपर ही से है और ज्योतियों के पिता की ओर से मिलता है, जिसमें न तो कोई परिवर्तन हो सकता है और न अदल बदल के कारण उस पर छाया पड़ती है। हालेलुया। तो हमें जो परीक्षाएं, ऐसी चीजें हमारे सामने परमेश्वर की ओर से नहीं आती जो हमें गिरा सकती हैं। परमेश्वर की ओर से क्या कौन सी चीजें हमें मिलती हैं? परमेश्वर की ओर से हमें भली और उत्तम आशीषें मिलती हैं। हालेलुया। भली और उत्तम आशीषें मिलती हैं। अठारह में क्या लिखा हुआ है? उससे अपनी ही इच्छा से, उसने अपनी ही इच्छा से हमें सत्य के वचन के द्वारा उत्पन्न किया, ताकि हम उसकी सृष्टि की हुई वस्तुओं में से एक प्रकार के प्रथम फल हों। हालेलुया। तो परमेश्वर की ओर से हाँ, हमें जो मिलती हैं, हमारे जीवन में जो आती हैं, वो पाप में गिराने वाली बातें नहीं होती हैं। ऐसी चीजें परमेश्वर कभी नहीं भेजेगा जिनके कारण हम पाप की ओर, मृत्यु की ओर हम चले जाएं। परमेश्वर तो हमें भली वस्तुएं और उत्तम आशीषें प्रदान करता है। हालेलुया। पंद्रह में लिखा हुआ है, ध्यान देखिए, जब अभिलाषा गर्भवती होती है तो पाप को जनती है, और जब पाप हो जाता है तो मृत्यु को उत्पन्न करता है। क्या करता है? मृत्यु को। क्या परमेश्वर हमारे जीवन में मृत्यु लेकर आता है? क्या परमेश्वर हमारे जीवन में मृत्यु लेकर आता है? नहीं।
मृत्यु लेकर आ, जो किसके कारण आती है? पापों के कारण। पाप परमेश्वर हमारे जीवन में लेकर नहीं आता, मृत्यु की ओर परमेश्वर हमें लेकर नहीं जाता। हमारी अभिलाषाएं जो हमारे अंदर है वो लेकर जाती हैं, और ये अभिलाषाएं वो अभिलाषाएं हैं जो शैतान की ओर से हमारे जीवन में आती हैं, जो हमारे अंदर इनबिल्ट हैं, जिनमें हम फंस जाते हैं। परमेश्वर हमें मृत्यु की ओर नहीं लेके जाता, परमेश्वर तो हमें जीवन देता है। हालेलुया। उसने हमें अपनी ही इच्छा से, अठारह में पढ़ रहा हूं, अपनी इच्छा से हमें सत्य के वचन के द्वारा उत्पन्न किया है। हालेलुया। उसने हमें उत्पन्न किया है। वो तो जीवन देने वाला परमेश्वर है, वो मृत्यु देने वाला नहीं है। वो हमें जीवन देने वाला परमेश्वर है। परमेश्वर की हम ओर से हमें भली और उत्तम आशीषें मिलती हैं, अर्थात हमें जीवन मिलता है। वो हमें नया जन्म देता है। क्या देता है? नया जन्म देता है, ताकि हम सृष्टि की भी वस्तुओं में से एक प्रकार के प्रथम फल हों। हालेलुया। बाइबल यीशु मसीह को प्रथम फल कहती है, पहलोठा कहती है। परमेश्वर हमें प्रथम फल के जैसा बनाना चाहता है, यानी कि किसके जैसा? प्रभु यीशु मसीह के जैसा बनाना चाहता है। परमेश्वर हमारे लिए जीवन लेकर आता है, उत्तम आशीषें और भली आशीषें लेकर आता है। परमेश्वर हमारे जीवन में उन गुणों को लेकर आता है जिनके द्वारा हम मसीह के स्वरूप में ढलते जाएं। हालेलुया। जब हमारे जीवन में, याद रखिए, हम कई बारी पाप करते हैं और हमसे पाप हो जाता है और हम उनको बड़ी आसानी से क्या करते हैं, परमेश्वर की परीक्षा का नाम दे देते हैं। बड़ी आसानी से कि मेरे से हो गया कि परमेश्वर मेरी परीक्षा ले रहा था और मैं देखो उस परीक्षा में पड़ गया और मेरे साथ ऐसा हो गया। परमेश्वर आपके जीवन में कभी भी ऐसी परिस्थिति, ऐसे आ, परीक्षा लेकर नहीं आएगा जिसके कारण आप पाप में पड़ के मृत्यु की ओर चले जाओ। रोमियो में लिखा है, पाप की मजदूरी क्या है? मृत्यु है। परमेश्वर जीवन देने आया है। वो हमारे जीवन में ऐसी चीज़ें कभी लेकर नहीं आएगा जिनके कारण हमारे जीवन में मृत्यु आए। वो हमारे जीवन में ऐसी चीज़ें लेकर आएगा जो हमें जीवन की ओर, हालेलुया, उसने सत्य के वचन के द्वारा हमें जीवित किया है। वो हमारे जीवन में सत्य का वचन लेकर आया, सत्य के वचन को हमने जाना, सत्य के वचन को समझने की सामर्थ्य पवित्र आत्मा ने हमें दी। सत्य के वचन के द्वारा हमारा जीवन परिवर्तित हुआ, हम नए हो गए। हालेलुया। और दिन प्रतिदिन हम मसीह के स्वरूप में ढलते जाते हैं। हालेलुया।
दिन प्रतिदिन हम मसीह के स्वरूप में ढलते जाते हैं। सो, हमने इन तीन बातों को सीखा है कि परमेश्वर हमारी परीक्षा इस रीति से नहीं करता कि हम पाप में पड़ जाएं। अपने आंतरिक पाप और अभिलाषा हमें पाप में गिराती है। जो हमारे अंदर पाप है, जो हमारा स्वभाव है, हम स्वाभाविक रीति से पापी हैं और हम जब हमारे सामने पाप आता है, ऐसी अवस्था आती है तो हम गिर जाते हैं, क्योंकि अंदर से एक ट्रिगर प्रेस होता है, हम उलझ जाते हैं उसके अंदर। परमेश्वर हमारे जीवन में ऐसी परिस्थिति लेकर नहीं आता कि हम पाप में पड़ जाएं। पाप का कारण है हमारे अंदर की अभिलाषाएं। और तीसरी बात हमने सीखी, परमेश्वर की ओर से हम भली और उत्तम आशीषें पाते हैं। पाप और मृत्यु नहीं, परंतु जीवन और मसीह के स्वरूप में ढलते रहने वाली अद्भुत आशीषें। हालेलुया। ये बातें हम मसीह की ओर से प्राप्त करते हैं। सो, कई बारी हमने ऐसा कहा होगा कि परमेश्वर मेरी परीक्षा ले रहा है, परमेश्वर मेरी परीक्षा ले। परमेश्वर आ, गलत बातों के द्वारा आपकी परीक्षा नहीं लेंगे। याद रखिए, आप जब परीक्षाओं से होकर गुजरते हैं, आपको देखना है, आपको देखना है ये किस प्रकार की है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं खुद ही पाप करते जा रहा हूँ और मैं नाम दे रहा हूँ परमेश्वर की, परमेश्वर की ओर ध्यान करके। मैं खुद गुनाह करता जा रहा हूँ और मैं इल्ज़ाम परमेश्वर की ओर लगा रहा हूँ। ऐसी बातें हमारे जीवन में हो सकती हैं। तो हम अपने जीवन को जांच सकते हैं कि कितनी बार हमने परमेश्वर को ऐसा बोला होगा कि परमेश्वर मेरी परीक्षा कर रहा है, लेकिन गलती हम हमारी खुद की होती है। हम खुद हमारे अंदर की अभिलाषाओं को उमड़ने के लिए रास्ता खोल देते हैं, हम, हम उनको उमड़ने देते हैं, जिसके कारण हम पाप के अंदर बंध के रह जाते हैं। बाइबल कहती सबके अंदर पाप है। यूसुफ के अंदर भी पाप था, लेकिन उसको, उसने उस अंदर की अभिलाषा को उमड़ने नहीं दिया। वो उस पाप का इनकार करके वहाँ से निकल कर चला गया। उसको पता था कि ये परीक्षा जो हो रही है, मेरे सामने जो अवस्था है, ये शैतान लेकर आया है, परमेश्वर का इसमें कोई हाथ नहीं है। आइए अपनी आंखों को बंद करें, हम खड़े हो जाएं अपनी जगहों पे।